आज के समय में बिना मोबाइल फोन और बिना इंटरनेट के एक बिदिन गुजारना लगभग मुस्किल साह हो जाता है आज हर किसी के हाथ में मोबाइल है और मोबाइल में अगर इंटरनेट ना हो तो फिर मोबाइल एक तरह से किसी काम का नहीं रह जाता जैसे जैसे विज्ञान प्रगती कर रहा है वैसे वैसे इंटरनेट की स्पीड भी तेज होती जा रही है पहले 2G से लोग काम चल जाता था फिर 3G आई फिर 4G और आप 5G का जमाना आ चुका है और 6G की बात हो रही है लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में सबसे तेज इंटरनेट की स्टेश में है तो आईए इस बारे में हम आपको बताते हैं तो इसमें नाम आता है चीन का चीन के दावे के मुताविक इंटरनेट स्पीड के मामले में इंटरेट की ये सुविधा चीन में लगवग 3,000 किलोमीटर तक अप्टिकल फाइवर के जरीए फैला है इंटरेट के इस नए नेटवर्क को चीन का बैकबॉन नेटवर्क के नाम से भी जाना जाता है चीन में आम लोगों के लिए इंटरेट की ये तेज स्पीट कब तक मिलेगी इसके बारे में अभी तक कुछ कहा नहीं जा सकता इस दोर में बिना इंटरेट के आदमी का गुजारा हो पाना मुश्किल है इंटरेट इंसान के लिए खाने की तरफ बहुत जरूरी हो गया है एनालिस्ट फर्म एमलेब और केमपेरिजन साइट के वल ने इंटरेट को लेकर जो रिपोर्ट दी है उसके मुताबिक तेज और धीमी स्पीड से इंटरेट चलाने वाले देशों की सुची सामने आई है इस रिपोर्ट के मुताबिक सबसे तेज इंटरेट वरतमान में जर्सी में चलता है यहां इंटरेट की स्पीड 264.52 MBPS है इसके अलाबा दक्षिन कोरिया एक ऐसा देश है जहाँ 212.57 MBPS की स्पीड है इसके बाद फ्रांस में ब्रॉडबेंड स्पीड 214.04 MBPS है इसके अलाबा बात अगर चिली की करें तो चिली में भी इंटरेट बहुत फास्ट है यहां की स्पीड 217.60 MBPS है साती सुजरलेंड में 222.96 MBPS ब्रॉडबेंड स्पीड है यह पाँचवे नंबर पर आता है इसके अलाबा इस सुची में रोमानिया चौथी नंबर पर है यहां की स्पीड 222.17 MBPS है इस तरह हॉंक कॉंग में भी काफी तेज इंटरेट चलता है यहां 254.70 MBPS ब्रॉडबेंड की स्पीड है इस तरह दुनिया के कई देशों में काफी तेज इंटरेट चलता है दुनिया के कई देश अब 5G के बाद 6G की और आगे बढ़ रहे हैं और दुनिया के कई देशों में इंटरेट स्पीड को लेकर चर्चाएं होती ही रहती है समय सवय पर इंटरेट स्पीड को लेकर रिपोर्ड भी सामने आती रहती है और इस सुची में बदलाओ भी होता रहता है